आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही स्वादिष्ट और मसालेदार करेले की सब्ज़ी। इस सब्ज़ी को बच्चे भी खाना बहुत पसंद करेंगे, क्योंकि आप भी मेरे इस तरीके से करेले की सब्ज़ी बनाएँगे तो ये खाने में बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी और ये बहुत ही स्वादिष्ट और चटपटी बनेगी।
आप
आप भी घर में ऐसी मसालेदार और स्वादिष्ट करेले की सब्ज़ी बनाएँगे तो घर के सभी इस सब्ज़ी को खाना बहुत ही पसंद करेंगे। तो चलिए इस स्वादिष्ट और मसालेदार करेले की सब्ज़ी को बनाना शुरू करते हैं।
दोस्तों, अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आएगी तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों से शेयर करें और आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
मैंने यहाँ करेले की सब्ज़ी बनाने के लिए 250 ग्राम करेले लिया है। सबसे पहले मैंने इस करेले को पानी से अच्छे से धोया था और बाद में इसको ऐसे पतले पतले स्लाइसेस में इसको कट किया है। इसे कट करने के बाद अब हम चलते हैं इसको हल्का सा फ्राई करने के लिए। इसे फ्राई करने के लिए मैंने गैस ऑन करके उस पर पैन रख के उसमें एक बड़ा चम्मच Oil डाल दिया है और बाद में इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डाल दिया है। जैसे ही जीरा तड़क जाएगा, वैसे ही हमने कट किए हुए करेले की स्लाइसेस इसमें डाल देंगे।
यहाँ
करेले के स्लाइसेस को पहले दो मिनट तक हाई फ्लेम पे इसको फ्राई करना है। दो मिनट के बाद जैसे ही करेले हल्के से फ्राई हो जाएँगे और थोड़ा सा सॉफ्ट बनने लगेंगे, वैसे ही गैस का फ्लेम मीडियम करना है और बाद में इसे दो से तीन मिनट तक इसको ऐसा चलाते हुए फ्राई करते रहना है। करेले की सब्ज़ी खाने में कड़वी न लगे, इसलिए इसमें हम आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और इसे भी ऐसे अच्छे से मिक्स करेंगे और हल्का सा फ्राई करेंगे। हल्दी पाउडर करेले में अच्छे से मिक्स होने के बाद इसमें एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे और इसे भी ऐसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे। हल्दी पाउडर डालकर करेले को ऐसे हल्के से फ्राई करने से करेले की सब्ज़ी बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी, ये खाने में बहुत टेस्टी भी बनेगी।
यहाँ
और एक बात यह है कि करेलों को ऐसे फ्राई करते समय नमक डालकर इसे फ्राई करेंगे तो तो भी करेले की सब्ज़ी कड़वी नहीं लगेगी।
अगर आप
आप भी चाहते हो कि आपकी भी करेले की सब्ज़ी खाने में कड़वी न बने तो स्लाइसेस में कट किए हुए करेले को हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक डालकर 50 परसेंटेज तक पकने तक इसको ऐसा फ्राई करके लेना होगा। इस करेले को ढककर और दो मिनट तक हल्का सा पकाएंगे।
पाउडर डालकर
यहाँ करेले को 50 परसेंटेज तक पकाना होगा। और ये देखिए, यहाँ हमारे करेले 50 परसेंटेज तक अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसे निकालते हैं।
करेले की सब्ज़ी बनाने के लिए गैस पे एक कढ़ाई रखेंगे और उसमें दो बड़े चम्मच Oil डालेंगे। जैसे ही Oil गर्म हो जाएगा उसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा और जीरा अच्छे से तड़कने के बाद उसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच राई। जीरा और राई अच्छे से तड़कने के बाद उसमें डालेंगे चार कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च डालने से करेले की सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है, इसलिए इसमें हरी मिर्च डालना है। अब हम इसमें डालेंगे छः से सात करी पत्ते। जैसे ही हरी मिर्च और करी पत्ते अच्छे से फ्राई हो जाएंगे उसमें डालेंगे दो कटे हुए प्याज। मैंने यहाँ दो मीडियम साइज़ के प्याज को कट करके लिया है। प्याज को ऐसे चलाते हुए मीडियम गैस के फ्लेम पे इसको फिफ्टी परसेंटेज तक अच्छा सा फ्राई करके लेना है। प्याज को चलाते हुए ऐसे पकाने से अब यहाँ प्याज जैसे ही पकते जा रहा है, वैसे ही ये सॉफ्ट बनने लगा है। अब हम डालेंगे इसमें एक बड़े साइज़ का कटा हुआ टमाटर। टमाटर डालने के बाद इसको भी ऐसे चलाते हुए ये सॉफ्ट बनने तक इसको भी पकाना है। करेले की सब्ज़ी में टमाटर डालने से करेले की सब्ज़ी थोड़ी सी खट्टी बनकर खाने में बहुत टेस्टी बनती है। साथ ही यह खाने में कम कड़वी लगती है, इसलिए इसमें टमाटर डाल दिया है। आप चाहे तो टमाटर की पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हैं। जैसे ही टमाटर पककर सॉफ्ट बनेंगे, वैसे उसमें डालेंगे आधा बड़ा चम्मच अदरक की पेस्ट और आधा बड़ा चम्मच लहसुन की पेस्ट और इसे भी अच्छे से मिक्स करके लेंगे। अदरक और लहसुन की पेस्ट डालने से करेले की सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है। उसके बाद करेले की सब्ज़ी में हम आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा बड़े चम्मच मसाले वाली मिर्च पाउडर डालेंगे, एक बड़ा चम्मच Goda masala, एक बड़ा चम्मच गरम मसाला और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। इसे डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करके इसे भी दो मिनट तक ऐसे पकाएँगे। इसमें मसाले डालने के बाद मसाले अच्छे से पकने के लिए दो मिनट तक इसको मीडियम फ्लेम पे इसको ऐसे पकाना है। जैसे ही मसाले अच्छे से पकते जाएँगे, वैसे ही वो Oil छोड़ने लगेंगे और जैसे ये मसालों को Oil छोड़ने तक ऐसे पकाएँगे तो करेले की सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी बनेगी। जैसे ही मसाले अच्छे से पकते जाएँगे, वैसे ही वो Oil छोड़ने के साथ साथ मसालों की स्मेल भी बहुत अच्छी सी आने लगेगी और इससे हमारी करेले की सब्ज़ी भी बहुत टेस्टी बनेगी। यह मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब हम डालेंगे इसमें पहले ही फिफ्टी परसेंटेज तक पकाए हुए करेले। मसालों में करेले डालने के बाद इसे ऐसे मसालों के साथ एक जैसा मिक्स होने तक इसको ऐसे चलाते हुए मिक्स करके लेना है। करेले और मसालों को अच्छे से मिक्स करके पकाते समय गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। हमने यहाँ करेले को पहले से ही फिफ्टी परसेंटेज तक पकाया है। अब इस करेले को ज़्यादा नहीं पकाना पड़ेगा। साथ ही करेले को पकाते समय मसाले जल ना जाए, इसलिए गैस का फ्लेम मीडियम करना है।
यहाँ सभी
सभी करेले मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो गए हैं। मसाले के साथ करेले को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे ढककर और दो से तीन मिनट तक इसको मीडियम गैस के फ्लेम पे इसे पकाएँगे। यहाँ हमारे करेले दो मिनट तक अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसे ऐसे चलाते हुए इसको अच्छे से मिक्स करके लेंगे। यहाँ हमारी करेले की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और सुपर बनी है और इसका स्मेल तो बहुत अच्छा आ रहा है। अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच भुनी हुई मूंगफली की पिसी हुई पाउडर और बाद में कटे हुए हरे धनिया के पत्ते डालेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करके लेंगे। करेले की सब्ज़ी में भुनी मूंगफली की पिसी हुई पाउडर और हरे धनिया के पत्ते डालने से करेले की सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है।
अब हम इसे और दो मिनट तक ऐसे चलाते हुए इसको हल्का सा पकाना है। मूंगफली और हरी धनिया के पत्ते के साथ करेले की सब्ज़ी को पकाते समय गैस का फ्लेम एकदम लो करके इसको पकाना है। मूंगफली की पाउडर डालने के बाद यह हमारी करेले की सब्ज़ी अच्छे से पक गई है। ये देखिए कितनी सुपर और टेस्टी बनी है करेले की सब्ज़ी। यहाँ हमारी मसालेदार और बहुत ही सुपर टेस्टी करेले की सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम इसे निकालते हैं। ऐसी मसालेदार और टेस्टी करेली सब्ज़ी को आप गर्मा गर्म चपाती के साथ या ज्वार की भाकरी के साथ भी खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। बहुत से लोग ऐसे बोलते हैं कि करेले की सब्ज़ी खाने में बहुत कड़वी लगती है, इसीलिए हमें खाना पसंद नहीं है, ऐसा बोलते हैं।
बहुत
मगर आप करेले की सब्ज़ी मेरे इस तरीके से आप भी बनाएँगे तो करेले की सब्ज़ी खाने में बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी। इस मसालेदार करेले की सब्ज़ी को बड़े तो खाएँगे, साथ ही इसको बच्चे भी बहुत ही पसंद करके इसे खाएँगे। इस तरीके से करेले की सब्ज़ी को बनाएँगे तो ये बिल्कुल भी खाने में कड़वी नहीं लगेगी।
इस।
तो दोस्तों, अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करके देखना। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।